हेलो दोस्तों, Chaala Khondah के एक और वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग कोड़ा राजी का नेक्स्ट पार्ट करने वाले हैं। इससे पहले हम लोग पांच पार्ट कर चुके हैं। अभी तक हमने क्या देखा था कि करमू को धर्मू लड़की दिखाने के लिए ले जाने वाला रहता है और वो लोग निकल जाते हैं लड़की के घर के लिए। तो लास्ट वीडियो में हम लोग कहाँ तक कवर किए थे? हम लोग एड़ता खंड का, यानी कि दूसरा खंड का पहला दृश्य किए थे। आज हम लोग दूसरा खंड का दूसरा दृश्य करने वाले हैं। तो इसका मतलब क्या होता है कि जो नाटक होता है उसको स्टेज में परफॉर्म किया जाता है, नाटक उसी के लिए लिखा जाता था। तो ये वाला नाटक को पहली बार 1986 में परफॉर्म किया गया था स्टेज में। तो 1986 में पहला मंचन हुआ था, इसका मतलब ये है कि उस समय फर्स्ट टाइम स्टेज में इसको किया गया था। अब तो नाटक स्टेज में देखने को नहीं मिलता है, पर पहले के ज़माने में जब थिएटर्स वगैरह नहीं थे तो यही मनोरंजन का साधन हुआ करता था, तो नाटक लिखते थे और उसी को स्टेज में परफॉर्म करते थे। तो 1986 में पहला बार इसका मंचन हुआ था। तो हम लोगों को उसी तरह से इमेजिन करना है नाटक को पढ़ते हुए कि हम लोग दर्शक हैं, दर्शक की कुर्सी में बैठे हुए हैं, हमारे सामने स्टेज है और ये जो नाटक चल रहा है वो हम लोग देख रहे हैं नाटक को, तो अच्छे से समझ में आएगा। ऐसा हम लोगों को सोचना है, ऐसा हम लोगों को इमेजिन करना है। तो अभी हम लोग दर्शक हैं, बैठे हुए हैं, सामने में स्टेज है, वहाँ पे दृश्य दिख रहा है, स्टेज दिख रहा है, पर्दा खुलता है तो वहाँ पे क्या दिखाई देता है हम लोगों को? ओन्टा एड़पा ही दृश्य, ओन्टा बेंच उइका रई धर्मू करमू गर कोरनर। अब स्टेज है, वहाँ पे एक घर दिखा रहा है, घर दिख रहा है हम लोगों को, और एक बेंच रखा हुआ है और वहां पे करमू और धर्मू स्टेज के अंदर घुसते हैं। ठीक है, इस तरह से हम लोगों को इमेजिन करना है। तो आगे बढ़ने से पहले आप में से जो लोग भी मेरे चैनल पे नए आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और अंत तक देखिए। देखने के बाद अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। और मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत से वीडियो बनाता हूं तो कम से कम आप लोग एक कमेंट करके जरूर जाइए। अगर कुछ नहीं लिख पा रहे हैं तो एक अंगूठा कमेंट में दे दीजिए या फिर जोहार लिख दीजिए। और आप लोगों को वीडियो कैसा लगा आप वो भी बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। आप लोगों को आगे के वीडियो में क्या चाहिए, इस वीडियो में और क्या हो सकता था, ये भी आप लोग बता सकते हैं। और आप लोगों के लिए मैं इतनी मेहनत करता हूं तो मैं भी आप लोगों से थोड़ी सी मेहनत की उम्मीद करता हूं। तो थोड़ा सा टाइम निकाल के इस वीडियो को अपने पांच दोस्तों को शेयर कीजिए, जो लोग भी कुड़ुख पढ़ना चाहते हैं उनको, ताकि उनको भी लाभ मिले और मेरा चैनल को भी फायदा मिले और मेरा चैनल भी ग्रो करे। और एक कमेंट तो कम से कम जरूर कीजिए। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं।
तो ये दृश्य हमने देखा कि एक घर है मंच में और वहां पे एक बेंच दिखाई देता है और करमू धर्मू उसमें घुसते हैं। अब धर्मू बोलता है, मेना करमू भाई, एन एका कत्थन बओन अदिन मेन्ना लग्गो। एरा ईद कुक्के ही एड़पा हिके, अतका किचरिन ठीक नना। तो धर्मू करमू को बोल रहा है, देखो करमू भाई, हम जो बोल रहे हैं उसको तुमको सुनना पड़ेगा। ये लड़की का घर है और यहाँ पे तुमको अच्छे से रहना पड़ेगा। तुम जो कपड़ा पहने हो उसको ढंग से करो, अच्छा से करो। तो धर्मू अगुआ है, वो करमू को लेके आया है लड़की दिखाने के लिए। तो धर्मू अगुआ है, करमू को लड़की दिखाने के लिए लाया है। तो अब ये एकदम भाव खा रहा है और करमू से बोलता है कि देखो करमू, धर्मू बोल रहा है, देखो करमू, जो हम बोलेंगे ना तुमको वैसा वैसा करना पड़ेगा। हम तुमको लड़की दिखाने के लिए लाए हैं, ये लड़की का घर है, चलो अभी तुम अपना पहना हुआ कपड़ा को ठीक करो। तो करमू क्या करता है अब? करमू अपना कपड़ा को ठीक करता है ना, किचरिन खेतर नखरनुम, एकदम एडजस्ट करता है अपना कपड़ा को। हाँ, हाँ, ठीक रअदन। ए धर्मू, निंग्है टोपिन चिआ ही एन अद्दन। तो वो अपना कपड़ा को ठीक करता है, उसके बाद बोलता है, हाँ, हम ठीक हैं और तुम्हारा बात को सुनेंगे। ए धर्मू, तुम जो टोपी पहने हो ना, उसको हमको दो, बोलता है, हम थोड़ा पहनते हैं, बोल रहा है। तो अब धर्मू उसको जवाब देता है, हुरमिन गा ले अनकर भरसा नन्दय। झूला चिचकन, पेंठे चिचकन, खरपा हूँ चिचकन, अक्कु टुपिन हूँ नेआ लगदय। बेमया ती चीनुम। हुदी ओन्दा, अत्ता टाटा। तो धर्मू बोलता है, सब तो तुम अनकरे भरसा करते हो। इसका मतलब क्या है कि तुम सारा चीज के लिए दूसरे के ऊपर ही डिपेंड रहते हो। झूला चिचकन, पेंठे चिचकन, तुमको हम शर्ट दिए, पैंट भी दिए, खरपा हूँ चिचकन। खरपा पहले जमाना का चप्पल हुआ करता था, जो कि टायर से बनाया जाता था, आप लोग देखे होंगे। अब बोल रहा है कि सारा कुछ दिए, अब तुम टोपी को भी मांग रहे हो। उसके बाद उसको देने का मन तो नहीं करता है, उसको अपना टोपी से बहुत प्रेम होता है, उसका टोपी का प्रेम आगे हम लोगों को देखने को भी मिलेगा। तो हुदी ओन्दा बोल के अत्ता टाटा गुस्सा से वो देता है। तो फिर अब करमू बोलता है उसको, करमू क्या बोलता है? टोपिन अत्तर की, टोपी पहनता है और बोलता है, अक्कुन एकासे एथरा लगदन। तो धर्मू से पूछता है, अभी कैसे दिखाई दे रहे हैं? तो धर्मू उसको जवाब देता है, करमूसिन ओक्तानुम। पहले धर्मू करमू को बैठाता है, बैठाते हुए बोलता है, एंग्है कत्थन इजगु मेना।
तो धर्मू करमू को बोलता है, सुनो मेरा बात को तुम सुनो इधर। चेतबानुम, उसको चेताते हुए बोलता है, उंगली दिखाते हुए, मेरा बात को सुनो तुम। नीन आगे आगे अमके कछनखरा, उसको बोल रहा है कि तुम आगे आगे मत होना, आगे आगे मत बोलना। एन अगुआ हिकदन, एन कछनखरोन, नीन छाछेम रअके, बिल्कुल चुपचाप टोकोचकय होले कत्था बगड़ालो कालो। तो बोलता है कि देखो हम अगुआ हैं, तुम आगे आगे मत बोलना, हम ही बात करेंगे, हम अगुआ हैं, तुम एकदम चुपचाप बैठे रहना और तुम अगर टोके तो फिर बात गड़बड़ा जाएगा। तो करमू बोलता है ठीक रई, बोलता है, बोलता है ठीक है। अब धर्मू बोलता है उसको, और ओन्टा कत्था मेना, झारा अरखी चिओर होले अजगुत मया प्रेम ती एंजरके, मुदा अमके ओना, हुरमिन कले कले एंगा चिके। तो धर्मू देखो कितना फायदा उठा रहा है, वो बोलता है कि एक और बात सुनो कि अरखी झरा चिओर होले अजगुत मया ती प्रेम ती एंजरके। बोल रहा है कि अगर हड़िया दारू मिलेगा तो बहुत प्रेम से तुम उसको झोंकना, लेकिन उसको पीना नहीं, सारा को धीरे धीरे चुपके से हमको देते जाना, बोल रहा है। तो करमू उसको बोलता है, ओन चुरुआ हूँ मल ओनोन का बे? तो करमू बोलता है, एक, एक चुरुआ भी नहीं पियेंगे, थोड़ा सा भी नहीं पियेंगे क्या, बोल रहा है। तो धर्मू बोलता है धुड़कानुम, उसको हड़काता है, बोलता है नीन कत्थन किम मल बुझरदय करमू, बोल रहा है उसको, हड़का रहा है, नीन कत्थन किम मल बुझरदय करमू, निसा पानीन कुक्कुठू मल पत्तारी, निंगन ओन्टा ओन्टा एरिया की मला बाचा होले टोटोय, टाटोय। तो उसको बोल रहा है कि तुम तो एकदम बातें को नहीं समझते हो करमू, निशा पानी को लड़की लोग पसंद नहीं करती है, अगर तुमको देख पीते हुए देखी तो फिर पसंद नहीं करेगी, तो उसके बाद, उसके बाद फिर पछताना, बोल रहा है। तो फिर करमू बोलता है अच्छा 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 माल ओनोन अन्ती, बोल रहा है कि अच्छा ठीक है नहीं पियेंगे, बोल रहा है करमू। अब धर्मू बोलता है कले कले उक्कर आ, उसको बोल रहा है कि एकदम चुपचाप तुम बैठे रहो, सारा काम हम करेंगे, बोल रहा है। अब पच्चो एक बुढ़िया आती है, वो बोलती है कोरार की स्टेज में घुस रही, हम लोग स्टेज में नाटक देख रहे हैं, है ना, ऐसा हम लोगों को इमेजिन करना है। तो नाटक में पहले गरमू और धर्मू थे, एक घर था वहां पे, एक बेंच था। अब वहां पे एक बुढ़िया घुसती है, कोरार की घुसते हुए, ने हिकदर बाबू बगारो, बोल रही है, कौन हो तुम लोग बाबू साहब, बोल रही है। तो धर्मू बोलता है एम जुन हिकदम आयो पेल्लो एरा बर्च कदम। तो बोलता है अरे हम लोग जुन है आयो, हम लोग लड़की देखने जुन आए हैं। तो पच्चो बोलती है नेकन मैया नेरा बर्च करादार, वो बोलती है कि किसको, मैया को देखने आई हो, बोल रहा है, बोल रही है। तो धर्मू बोलता है हो निंगदन दिम जुन। तो बोलता है कि हाँ हाँ तुम्हारी बेटी को जो देखने आए हैं, बोल रहा है। अब पच्चो बोलती है, बुढ़िया बोलती है ओक्कांति पच्चो चैल काली, उन लोगों को बोलती है ठीक है तब बैठो, फिर वो चली जाती है। अब धर्मू।
फिर करमू बोलता है, नीन होशियार रअके करमू, पेल्लरुन एरर की दरका अमके मना। तो धर्मू बोलता है, देखो करमू, तुम एकदम होशियार रहना, लड़की को देख के इधर अपना दिमाग को मत गड़बड़ा देना, है ना, भकवाना मत, बोल रहा है। तो अब पच्चो फिर से आती है, लोटा अम्म ओन्द्रार की चिइनुम। तो लोटा में पानी लेके आती है। ये नियम होता है, है ना, कि कोई भी मेहमान आते हैं तो उनको लोटा में पानी दिया जाता है हाथ पैर धोने के लिए। ओन्दा बेटा अम्म, तो लोटा में पानी लेके आती है और उन लोगों को बोलती है, लो बेटा पानी लो, बोलती है। धर्मू संकोच ती, अक्कु एंगा एरखा मल्ला चपरना आयो, रआ ची अम्मन। तो धर्मू को लगता है कि वो उसके लिए पानी लाई है क्योंकि उसको बाथरूम जाना है, उसको मैदान लगा है। तो संकोच से बोलता है, अभी हमको पैखाना नहीं लगा है, अभी रहने दो। उसको शायद नहीं पता था कि पानी दिया जाता है लोटा में मेहमान लोगों के लिए हाथ पैर धोने के लिए। तो पच्चो बोलती है बुढ़िया, मला बाबू खेड्डे नोड़रा गे जुन चिआ लगदन, बोल रही है कि नहीं बाबू, पैर धोने के लिए जुन दे रहे हैं, बोलती है। तो धर्मू बोलता है, ओ ची ची ची, बोलता है, अच्छा ठीक है, दो तब दो, बोल रहा है। करमू धर्मू एड़ो झन नोड़नर की ओक्कनर, दोनों झन करमू धर्मू हाथ पैर धोता है, उसके बाद बैठ जाता है। पच्चो, अब बुढ़िया बोलती है, उंगुड़ ओक्का ने निम्बासिन तैदन चिदन। उसके बाद वो चली जाती है, चइल काली। तो बुढ़िया बोलती है, ठीक है, उंगुड़ मतलब थोड़ा देर, ठीक है, तुम लोग थोड़ा सा बैठो, निम्बासिन यानी कि पापा को भेज देते हैं, पिता को भेज देते हैं, यानी कि लड़की का पापा को बोल रही है वो। तो धर्मू अब फिर से करमू से बात करता है, बोलता है, मेना करमू, नीन चुपचापिम रअके, जे कत्था नन्ना रई एन ननोन, एन्देर गे अख़दय? वो धर्मू करमू को बोलता है, देखो सुनो करमू, तुम एकदम चुपचाप रहना, जो भी बोलना है हम बोलेंगे, क्यों जानते हो, बोल रहा है। करमुस मला नू कुक्कन नुकदस। अब करमू कुछ बोलता नहीं है, बस ऐसे ऐसे करके नहीं में मुंडी हिला देता है। तो फिर धर्मू आगे बोलता है, एन अगुवा हिकदन, बोकडोंडो। उसको बोलता है, अरे हम अगुवा हैं, बोकडोंडो, बकलोल बोल रहा है उसको। तो करमू ओ बोलता है। अब पचगिस, अब बूढ़ा का एंट्री होता है, यानी कि लड़की का पापा का। कोरार की घुसता है, स्टेज में घुसता है, सलाम मुंजरा ननर, उसको प्रणाम करता है, सलाम करता है। एका ओर्दर हिकदर तो ख़न्न हूँ मल रफी, चिन्हा हूँ पोल्ला लगदन। तो बूढ़ा घुसते हुए बोलता है, कौन लोग हो भाई तुम लोग, मेरा तो आंख भी नहीं रखता है, पहचानने भी नहीं सक रहे हैं, बोल रहा है। धर्मू बोलता है, एम निंग जौन ख़द्दी बगम जुन हिकदम बाहो। तो धर्मू बोलता है, अरे हम लोग हैं तुम्हारे दामाद लोग जुन है बाबा होय, बोल रहा है।
तो पचगी बूढ़ा बोलता है, इसलेक बरचका रअदर। बूढ़ा बोलता है, कहाँ से आए हो तुम लोग, बोल रहा है। धर्मू बोलता है, एम आंदे इटखोला ही डिवीजन ती बरचकादम। तो धर्मू बोलता है, हम लोग इटखोला की डिवीजन, अपना एड्रेस बता रहा है। वहाँ पे ये लोग तो आसाम भोटांग तरफ है ना, भोटांग तरफ, तो वहाँ पे कोई एड्रेस है ये इटखोला की डिवीजन, वहाँ पे डिवीजन डिवीजन टाइप का, इस टाइप का एड्रेस होता है। जैसे इधर हम लोग का ये टोला वो टोला होता है ना, उस तरह, उस तरह का डिवीजन डिवीजन होता है। तो वो बता रहा है कि इटखोला की डिवीजन, तो ये जगह का नाम है, ये इंपॉर्टेंट भी है, इसको आप लोग याद रखोगे कि करमू धर्मू लोग कहाँ से आए थे, इटखोला की डिवीजन से आए थे। अब पचगी होले नी होले ने तंग है जौन खद्दी हिकदर अन्ती। तो फिर वो बोलता है, पूछ रहा है कि इन दो, तुम दोनों में से दामाद कौन हो, बोल रहा है। तो धर्मू करमूसिन ईदनुम, अब धर्म, धर्मू करमू को दिखाता है, जौन खद्दी तो ईस हिकदस, एन तो ईस गी संगे हिकदन, मुदा अतका दस आ टोपी एंगाई हिके। तो धर्मू बोल रहे हैं जौन खद्दी तो ये है, दामाद तो ये है, लेकिन हम इसके साथ में आए हैं, लेकिन ये जो टोपी पहना है वो मेरा है, बोल रहा है। यहाँ पे उसका टोपी का प्रेम दिखता है, टोपी को, अ, धर्मू का अपना टोपी से बहुत प्रेम है, है ना। अभी और भी आगे देखने को मिलेगा, यहाँ पे थोड़ा सा कॉमेडी भी है। बोल रहा है कि दामाद तो ये है, हम इसके दोस्त हैं, लेकिन ये जो टोपी पहना है वो मेरा है। तो पचगी, अब बूढ़ा बोलता है कोड़े दे मनती उंगुल ओक्का चाह गुट्ठी कमतादन चीदन चैल कादस। अब बूढ़ा बोलता है ठीक है, थोड़ा देर बैठो, चाय सब बनवाते हैं। फिर वो चला जाता है। अब फिर से करमू और धर्मू के बीच में बात होगा। करमू बोलता है हिसारदस की गुस्सा होता है, उसके बाद बोलता है नीन एका से आला हिक दे हो, उसको बोल रहा है तुम कैसा आदमी है, बोल रहा है धर्मू को। धर्मू बोलता है इंदर गे, उसको समझ में नहीं आया कि क्यों गुस्सा हो रहा है करमू, तो क्यों बोलता है करमू। फिर बोलता है टोपी ही पत्नु तेंगना से इंदर चाण रहचा खुदी नीनी मत्ता टोपिन कोल दस ही पकड़ार दस। तो करमू बोलता है कि टोपी के बारे में बताने का क्या जरूरत था, लो तुम्हारा टोपी बोल के उसको फेंक देता है, पटक देता है, लो तुम्हारा टोपी बोल के। धर्मू, धर्मू को फिर भी कुछ समझ में नहीं आता है, वो टोपिन चोदनुम, वो टोपी को उठाता है, भाई उसका टोपी है, उसको बहुत प्रेम है अपना टोपी से। बोलता है अच्छा भूल मंजा केरा बुच्चू अक्कु माल बा ओनंती बोल रहा है। फिर तान अत दस टोपी पहनता है, उसको बोलता है अच्छा गलती हो गया बुच्चू, अब नहीं बोलेंगे ऐसा, बोल रहा है। बुच्चू प्यार से बोल रहा है उसको, है ना। अब पच्चो फिर से बुढ़िया कोरार की घुसती है, हाँ बाबू दुई झन्नु ने जौन जौन खद्दी हिकदर अंती। तो अब बुढ़िया को तो नहीं पता है कि दोनों में से दामाद होने के लिए कौन आया है, उसका बाप को ये लोग को बताया था। अब ये भी पूछ रही है कि दोनों में से जौन खद्दी कौन है, कौन दामाद है बोल के।
तो अब धर्मू फिर से उसको जवाब देता है, जौन खद्दी तो ई बउस जुन हिकदस, एन तो ईस गी संगे हिकदन और ई टोपी एंघाय दिम हिके। अब टोपी अभी धर्मू पहना हुआ है, उस समय करमू पहना हुआ था। तो अब धर्मू फिर से बोलता है कि दामाद तो ई है और हम इसका दोस्त हैं, और ये जो टोपी पहने हैं ना हम, ये टोपी मेरा ही है, बोल रहा है। मतलब वो टोपी के बारे में बताएगा ही बताएगा। अब पच्चो ओन खुरिया केम ओनर की ओनर का बाबू, बुढ़िया बोल रही है कि ओन खुरिया केम ओनर का बाबू। तो बुढ़िया पूछ रही है कि या दारू पियोगे तुम लोग थोड़ा सा बाबू लोग बोल के। तो धर्मू बोलता है अक्कु पेल्लो एरा गे पाही दिम बर्च का दाम आयो एका से मालो नोम। तो धर्मू बोल रहा है अब लड़की देखने के लिए मेहमान आए हैं माता, तो कैसे नहीं पियेंगे, पियेंगे जो बोल रहा है। तो पच्चो बुढ़िया बोलती है रहा तबे उंगुड़ ओक्का कमदन चिदन। उसके बाद चैल काली। तो बोलती है अच्छा ठीक है थोड़ा देर बैठो अभी बना देते हैं। अब करमू गरम मनर की, अब करमू को फिर से गुस्सा आ गया, वो बोलता है धैत तेरी की नीन एका से आला हिकदे हो धर्मू, बोल रहा है। अरे धैत तेरी की तुम कैसा आदमी है धर्मू, बोल रहा है। अब धर्मू को फिर से समझ में नहीं आया कि करमू क्यों ऐसा बोल रहा है। तो धर्मू बोलता है एंदर मंजा दरा। तो करमू बोलता है टोपी ही पतनु तेंगना से एंदर चाड़ रचा, बोल रहा है कि टोपी के बारे में फिर से बात करने का क्या जरूरत था, टोपी एंघाई के टोपी एंघाई के बालिक करा दे, टोपी के बारे नु कत्था अमके नाना नीन। तो उसको बोल रहा है कि टोपी मेरा है, टोपी मेरा है तभी से बोल रहे हो, टोपी के बारे में तुम बात ही मत करना, बोल रहा है। तो धर्मू बोलता है लगे ठीक रही दी एंदेर हूं मालबा नक्कू। अब पेल्लो, अब लड़की का एंट्री होता है जिसको देखने आया है लोग, कोरार की इधर चाय हुआ, इधर चाय उंदा, उसको बोल रही है कि लो चाय ले लो, बोल रही है उनको। खट्टी दोनों जन को चाय देती है। उसके बाद नीम दुई झन्नू ने जौन खती मनु हिकदर। अब उन लोग से फिर से पूछ रही है कि तुम दोनों में से दामाद होने वाला कौन है, कौन लड़की देखने आया है। तो धर्मू जौन खद्दी, जौन खद्दी तो ई उस जुन हिकदस, एन तो इसगी संगे हिकदन कटी सोचार की। अब उसको बताता है कि दामाद तो ये है, हम तो दामाद का दोस्त हैं। फिर थोड़ा सा सोचता है, थोड़ा सा रुकता है और फिर बोलता है टोपी की पत्नु कत्थम अम्बा ननाय। अब वो फिर से बोलता है कि टोपी के बारे में तो बात ही मत करो, बोलता है। पेल्लो चैल काली। अब करमू फिर से घिस, खुसा, खिसा जाता है। करमू खिसार नुम माइक दे थेथर नुगज जितचकै हो जितचकै नीन एंगंती बग्गे का टोपी ही दिन महबा पाड़ा लगता है। तो बोलता है कि अब फिर से उसको गुस्सा आ जाता है, करमू को बोलता है तुम एकदम थेथर हो, तुम जीत ही गए, चलो तुम मेरे से ज्यादा तो तुम टोपी के बारे में ही बात कर रहे हो। तो धर्मू ढीला उबड़ा कत्थन आगे तेंगा कुक्कोय एकासे रही।
पत्तार के का मला। धर्मू बोल रहा है अरे छोड़ो उस सब बात को, ये बताओ कि लड़की कैसी है, पसंद आया कि नहीं? करमू अनमनसक भावती कोई तो दावीम जोन रही। तो एकदम थोड़ा सा शर्माने टाइप का थोड़ा सा बोल रहा है अरे लड़की तो ठीक है बोल रहा है। धर्मू हाँ तंगियो ही तंगियो हूँ कमती मल्ला, ए करमू निन उनटा नलख नना, निन तंगियो नुइया एन तंगदा नुइयोन। अब धर्मू बोलता है हाँ उसकी माँ भी कम नहीं है ऐसे बोल रहा है। तो फिर अब करमू को बोल रहा है एक करमू एक काम करो, तुम उसकी माँ से शादी कर लो, उसकी माँ को रखो और हम उसकी बेटी से। करमू अचरज थी। अब करमू एकदम आश्चर्य से देख रहा है, इंदिरा उसको समझ में नहीं आया क्या बोल रहा है धर्मू, क्या बोल रहा है उसको। धर्मू बोलता है हाँ एन ठीक के बा लगदन सुप्पट जुमड़ी जुड़ी जुमरोत ले बोल रहा है। बोल रहा है अरे हम ठीक के बोल रहे हैं, एकदम सुप्पट जोड़ी जुमेगा। करमू आलर मेनोर होले निंगन इंदर और हो निन एकदम रद्दी आला हिकदे लुभी इसला। उसको बोल रहा है आदमी लोग सुनेगा तो क्या बोलेगा, तुम एकदम ही रद्दी आदमी हो, एकदम गए गुजरे आदमी हो, एकदम लोभी हो। करमुस काला बेदस धर्मुस धरा धरदस की उगदादस। फिर करमू जाना चाहता है लेकिन धर्मू उसको खींच के बैठा देता है। अब धर्मू उसको बोल रहा है रहा ले ओन खुरिया के ओनत की कालोत उंगुड़ ओक्का ही। उसको बोल रहा है अरे रुको थोड़ा सा, थोड़ा सा पियेंगे उसके बाद ही जाएंगे ना बोल रहा है। अब करमू बोल रहा है मला मला निंगा कत्था मेनर की इंगा रामल तुक्का लगी। तो बोल रहा है नहीं नहीं तुम्हारा बात सबको सुन के तो हमको यहाँ रहने का मन नहीं कर रहा है। चौदस फिर वो उठ जाता है। अब धर्मू बोलता है अरे बाबा औंदा देरी राजकात झारा बरा लगी खने निंगा काला तुक्का ली। तो बोल रहा है अरे बाबा उतना देरी यहाँ पे थे बैठे थे, अभी हड़िया आ रहा है तो तुमको जाने मन कर रहा है। ओक्कर की खांसर न खरदस। फिर वो बैठता है, फिर इधर इधर खुजला चलता है। अब करमू कैर थी, करमू को फिर से गुस्सा आ जाता है, काले काले उक्का ना हो दिन सगर उपुड़ चुपुड़ मनते राधा इंद्र के। तो उसको बोलता है अरे चुपचाप से बैठो ना, दिन सगर तुम उपुड़ चुपुड़ होते रहते हो। धर्म बोलता है खासनुम। फिर वो खुजली करते हुए बोलता है सहारा मल सहारी हो तो, बोल रहा है अरे सहाबे नहीं करता है बोल रहा है। करमू उसको बोल रहा है इंदिर अखोए इंद्रा लोध खच्ची नखन निंगन। उसको बोल रहा है कि क्या जानेंगे तुमको क्या काटते रहता है। धर्म बोलता है नड़गनन धरार की। तो फिर वो एक खटमल को पकड़ता है ना, ईद ओंटन का धरचका रादन ईदिम खच्चा लग गया। खटमल को दिखाते हुए बोलता है एक ठो तो पकड़े हैं देखो यही हमको पूरा काट रहा था। करमू इंदिरा लोही के दरा बोलता है क्या है बोल रहा है। धर्मू बोल रहा है इंदिरा होए गिंजार की नुसुंग एरदस। उसके बाद उसको एकदम लेस देता है, मार देता है, उसके बाद ऐसे करके सूंघता है। नगड़ा बुया धिकेले, इसको बोल रहा है, अरे नगड़ा है यानी खटमल है। बोंगा इसलेक मला बीरी पीटा चिओ खच्चो चिओ। तो बोलता है चलो चलो यहाँ से भागो, नहीं तो नहीं ये हम लोगों को मार ही देगा। करमू हूँ ई सेका नड़गन एरोय का पोल्लोन संभड़ाओ गुचा गुचा बोंगोत। तो बोलता है चलो चलो भागो यहाँ से, नगड़ा को देखेंगे कि पेल्लो को देखेंगे, लड़की को देखेंगे। दोनों जन भाग जाता है और यहाँ पे पर्दा बंद हो जाता है। तो आज की वीडियो में यहीं तक। आज दूसरा दृश्य खत्म हुआ, अगले पार्ट में हम लोग तीसरा दृश्य करेंगे। अगर आप लोग यहाँ तक देखे हैं मतलब आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा है, तो अच्छा लगा है तो आप लोग थोड़ा सा मेरा भी चैनल ग्रोथ करने में मदद कीजिए और कम से कम पांच लोगों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए। और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कम से कम एक कमेंट जरूर करके जाइए ताकि मेरे चैनल को भी फायदा मिले। और आप लोग कमेंट के जरिए ये भी बता सकते हैं कि आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में क्या चाहिए, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा, इसमें कुछ इंप्रूवमेंट का जरूरत है, कुछ कमी बेसी हुआ, सारा कुछ आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।